कुछ आपको बता दूं, गोला में जिस हिसाब से गली कूचे पे डिलीवरी वाले हॉस्पिटल खुल रहे हैं, मैं आपको बता नहीं सकता हूं। ये कारोबार इतना बड़ा हो रहा है गोला के अंदर, हर नुक्कड़, हर गली, हर चौराहे पे कोई ना कोई अपना हॉस्पिटल खोले। यहीं पर एक कहानी आती है ग्लोबल हॉस्पिटल की, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। इन्होंने ये जो जैकरा बानो हैं, इन्होंने जब से ग्लो, ग्लोबल हॉस्पिटल खुला है तब से ये काम कर रही हैं। इनका पैसा 21 महीने का हो गया है, जो सारा कुछ हिसाब इस पर चढ़ाते थे डॉक्टर साहब, जैसे आप देख रहे हैं। ये ग्लोबल हॉस्पिटल है बांकेगंज रोड, इनके ऑनर हैं रवि गौतम। इन्होंने इस किताब में इनका लेखा जोखा रहता था कि कितना रुपया दिया, कितना बकाया। तो कुछ काफ़ी समय से, कितने साल से आप काम कर रही थी?
बीस से।
2020 से।
दो हज़ार बीस से छः जुलाई से।
अच्छा, इनका कहना है कि दो ढाई साल से इन्होंने जो काम किया उसका एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपया बनता है। लेकिन रवि गौतम इतने चकड़ निकले कि वो इनको मोहतरमा को इतना परेशान करते हैं और जाकरा बयानों को, क्योंकि बेचारी फ़ोन करती है, फ़ोन को उठाते नहीं हैं, कहते हैं तुम मेरा कुछ नहीं कर पाओगे, ना पुलिस करेगी ना कोर्ट कर। भाई कैसी बात करती हो कि कोर्ट और तुम कुछ नहीं। एक बेचारी विकलांग है, वो भी साठ परसेंट, जहाँ पर तीन दिसंबर विकलांगों को लिए दिवस रखा जाता है कि हाँ दिवस है, विकलांगों के लिए छूट रखी जाए, वहाँ तुम विकलांगों का पैसा खाओगे डॉक्टर साहब? क्या तुम्हें ये पता है कि इस महिला ने तुम्हारे हॉस्पिटल में जब से शुरू हुआ था तब से वो काम कर रही थी, लेकिन तुम्हारे तुम्हारा ये कहना है इनका कि हम तुम पर आरोप लगाएं। अच्छा, आरोप किस बात का लगाओगे भाई? कोई अगर डिलीवरी केस लाती थी तो वो लाती थी ग्लोबल हॉस्पिटल में ही तो लाती थी, कहीं करने तो जाती नहीं थी, जैसा इसका कहना है। हाँ मैम, अब पूरी सच्चाई, आपने कब से काम चालू किया?
छः जुलाई से।
छः जुलाई से।
जी।
कितने महीने आपने वहाँ काम किया, कितने साल से काम किया?
ये काम तो हम अभी तीन अक्टूबर को छोड़ा है, मगर जनवरी में मतलब कहते कहते उधर हमने कहा कि सर हमें मतलब एक महीना हुआ, उसके बाद में दो महीने हुए तो कहा कि ऐसा है नया हॉस्पिटल खोला है, थोड़ा कर्जा हो गया है तो रुक जाओ आपका पैसा दे देंगे।
हाँ हाँ। हम्म।
उसके बाद में तब तक तीसरा महीना लग गया तो कहने लगे रुक जाओ, देखो इधर बेंचे उंचे लाई है और टेबल वेबल लाया है तो इधर थोड़ा कर्जा होगा, ये निपट जाए फिर आपका अपना दे देंगे, अपना तो आपसी मसला है निपट लेंगे।
तो आपको कैसे पैसे देते थे? थोड़े थोड़े कैसे हिसाब से?
तो थोड़े थोड़े पैसे मतलब जब ये पैसे नहीं दिए तो हमने कहा कि सर आप पैसे नहीं दोगे तो हम ड्यूटी नहीं करेंगे। तो कहा चलो ठीक है, तो कहीं हज़ार फिर देने लगे, कहीं दो हज़ार दिए, कहीं मतलब अभी ये हिसाब जो उधर का है ये हमें मतलब उधर में ये बिल्कुल इक्कीस महीने का कोई हिसाब नहीं दिया है।
हम्म।
इक्कीस के बाद में हमने जनवरी में काम छोड़ दिया था। या तो इधर में जितना दिया है वो हमारे पास लिखा पड़ी है।
लेकिन अभी तक कितना रुपया होगा इनके पास? एक लाख सैतालीस हजार रुपया निकल रहा
वो निकल रहा है, वो तो मतलब पिछला पैसा हमारा निकल रहा है। जनवरी में जो हिसाब किया है तो हिसाब के इधर में जो दिया है पैसा उसकी हमारे पास लिखा पड़ी है और इक्कीस महीने की उधर की कोई पैसा नहीं दिया है।
जी। देखिए जहाँ पर ये रवि गौतम जो हैं ग्लोबल हॉस्पिटल के, इन्होंने एक इनको किताब दी थी, आप देख सकते हैं ये किताब है इनकी लिखा पढ़ी वाली। अब इनमें जो रुपया दिया दिया है वो भी लिखा पढ़ी है इनकी, और जो बकाया है वो भी है, लेकिन डॉक्टर साहब कहीं पर से नहीं सकर रहे हैं देने को।
सखर क्या रहे अब हमने तीन अक्टूबर को फिर ड्यूटी छोड़ दी। हमने कहा पिछला पैसा हमारा नहीं दोगे तो हम ड्यूटी नहीं करेंगे। तो हम कहने लगे कि ऐसा है आपको छोड़ देने के बाद में तीन तारीख के अक्टूबर के बाद में हम जब गए तो हम कहने लगे तो कहा कि जाओ तुम्हें जो कुछ कोर्ट कचहरी करना हो वो करो जा कर के पैसे नहीं देंगे।
अच्छा, पुलिस थाना और कोर्ट का कुछ नहीं,
कुछ नहीं कहा, कोर्ट कचहरी जो करना हो वो करो जाके पैसे नहीं दे पाएँगे। ये
ये भाई डॉक्टर तुम्हारी कहाँ से नियम वाली चल रही कि आप काम करो वो विकलांग का पैसा, ठीक। आप देखिए ये जो है बेचारी पचास परसेंट विकलांग है, जैसे आप देख रहे हैं। ये कहाँ से दतेली से निकल के लखीमपुर और गोला घूमे और बेचारी चलने में असमर्थ है। सात लोगों का परिवार है। अभी इसने लड़की की शादी की थी, वो उधार उधार लेके शादी की और फिर डॉक्टर साहब से कहा कि भैया मेरे यहाँ घर में शादी है लड़की, अब तो दे दो। तो डॉक्टर साहब ने उसको भी पैसा नहीं दिया कि हाँ लड़की की शादी देना, लेकिन इसने गरीब ने आस पड़ोस से लेके अपनी लड़की की शादी, लेकिन अभी भी डॉक्टर साहब इसका हजम करके बैठे हैं एक लाख सैंतालीस हज़ार। भाई साहब ग्लोबल हॉस्पिटल रवि गौतम जी, मैं आपको ये बता दूं, इस अब सबसे बड़ा जज ऊपर वाला भी है। इस गरीब का तुमने पैसा मारा, आप देख सकते हैं आई कार्ड. अगर ये वहाँ काम नहीं करती थी तो ये ग्लोबल हॉस्पिटल हुआ, किताब हुआ, और बेचारी इसने एसपी को भी दिया है। अब ये मामला जाएगा कोर्ट अगर आप इसका पैसा नहीं देते हैं, क्योंकि ये एक गरीब है, इसका एक विकलांग है। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, इसने अभी कुछ दिन पहले अपनी लड़की की शादी की थी,
शादी करी थी तो हमने कहा कि जब तीन महीने उधर हुए थे तो हमने कहा तो कहा शादी तुम्हारे यहाँ से हमने बताया कि सर हमारी लड़की का रिश्ता तय हो गया है तो हमें पैसे दे देते। तो कहा कि ऐसा अभी लोगे इधर खर्च हो जाएगा तो शादी में दे देंगे तो तुम्हारा कुछ काम चल जाएगा। तो हमने शादी के वजह से मतलब उधर पैसे का फिर नाम नहीं लिया। जब शादी आ गई तो हमने कहा सर अब दे दो मतलब एक महीना है सामान वामान।
पहले कहा था दे देंगे,
पहले कहा दे दे शादी में दे देंगे।
हम्म,
कहा कि इधर लोगे खर्च कर हो जाएगा तुम्हारे पास भी तो शादी में एकदम ले लेना तुम्हारा काम चल जाएगा। तो हमने कहा सोचा ठीक है कि मतलब हमारा भी काम कुछ चल जाएगा शादी में, तभी हमने फिर कहा नहीं।
फिर
और जब शादी एक महीना रह रह गया तब हमने कहा कि सर अब पैसे दे दो हमारे यहाँ काम वाम शुरू है।
तो कहने लगे कि ऐसा है, रुक जाओ, अभी तो बहुत दिन है। फिर जब मतलब वो बीस दिन बचे तो फिर कहा कि सर फर्नीचर उर्नीचर लेना है, दे दो पैसे।
शादी में पैसा दिया नहीं?
तो नहीं दिया। फिर मतलब ये पढ़ाते पढ़ाते हमारे पाँच दिन बचे तो ये समझ लो कि हमने किसी को दावत नहीं दी। हमारे गाँव में तेईस पड़ोस में पूछ लीजिए।
देखिए ये जो सच्चाई बता रही है आप देखिए ग्लोबल हॉस्पिटल की सच्चाई आप देख रहे हैं एनएम न्यूज़ पर।
हमारे गाँव में
बताओ इसको झांसा दिया गया तीन महीने पहले कि आपकी शादी में हम पैसा देंगे। शादी की तारीख धीरे धीरे नज़दीक होने लगी। जब पाँच दिन बचे तो बंदी गई कहने लगी भैया पाँच दिन अगर ये कहो इसने बड़ी योजना से कार्ड नहीं छपवाए बड़े लोगों को ना बुलवाए या पूरे मोहल्ले में तो ये बेचारे सब कैसे करती? क्योंकि उसका पैसा नहीं वो तो डॉक्टर साहब डॉक्टर इसको पढ़ा रहा था ऐसा था।
ऐसा था और फिर मतलब वहाँ पे शादी वाले दिन हम गए, ग्यारह बजे तक बैठे रहे। वहाँ पे एक कंपाउंडर था, वो भी गवाही देगा कि हाँ ये ग्यारह बजे तक यहाँ बैठी रही और फिर ये डॉक्टर ने मोबाइल स्विच ऑफ़ कर लिया, आया ही नहीं। ये हालात हो गए।
बता मतलब शादी का पक्ष को भी लेके इसके दिल में ये नहीं हुआ कि तुम किसी गरीब को सारा लोग तो चंदा दे देते हैं गरीब लड़कियों की शादी में कि हाँ और तुमने इसका एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपया था और वो कह रही थी कि इन्होंने हमें झोल पढ़ाया कि हम दे देंगे शादी नज़दीक हुई तो जब पाँच दिन के बाद जब शादी नज़दीक हुई तो इन्होंने मोबाइल से स्विच ऑफ़ कर लिया। ये है कहानी गौ। और डॉक्टर जी और कह रहे थे कि अगर कोई पैसा मांगेगा तो आपको फंसाएँगे। किस मामले में आपको फंसाएँगे?
हाँ कह रहे थे कि अगर आप ज़्यादा नौटंकी बनाओगे और बार बार थाने जाओगे तो आपके ऊपर हम केसों पर लगा देंगे कि आप जा जा करके केस करती हैं। ये भी बताए ये धमकी दे रहे हो, कह रहे थे कि
हाँ। अरे डॉक्टर साहब अच्छा एक चीज़ बताइए डॉक्टर साहब, जो महिला ग्लोबल हॉस्पिटल में काम कर रही है तो कैमरा इस पर दिखाइए। ठीक है। अगर जो महिला ग्लोबल हॉस्पिटल में काम करेगी, अगर वो अपनी आस पड़ोस या पहचान वालों को लेके आएगी तो वो आपके ही तो हॉस्पिटल में जाएगी, ग्लोबल हॉस्पिटल में। और वहीं से जो उसका है वही आपके ग्लोबल हॉस्पिटल में मरीज़ को लेके, उस पर तुम केस किस बात पे कर दोगे? क्या तुम गलत हो तो इसके मतलब उसको भी तुम आरोप लगा के इसका पैसा नहीं मारना चाहते हो इसी चक्कर में? अगर वो केस भी करती थी तो आपके ही स्थान पे लेके आती थी, यही थी बात।
यही थी सर। और हमारा ग्लोबल हॉस्पिटल और हमारे मामा की एक बहू थी डिलीवरी, उसकी भी लेके गए, वो भी गवाही देंगे और हमारी भाभी की बहू थी, वो भी गवाही देंगे और मतलब हमारे गाँव के जो लोग हैं, वो भी गवाही देंगे कि हाँ ये लेकर के गई वहाँ पे हमारे पेशेंट को करवाया।
हाँ कहाँ लेके जाती थी के? जी जी।
और मारने की धमकी ये अब दे रहे हैं, एक हफ़्ता पहले भी दूसरे नंबर से मतलब फ़ोन लगाया था तो कह रहे थे कि अगर ज़्यादा नौटंकी करोगे तो तुम्हें हम जहाँ पा जाएँगे वहाँ जान से मार देंगे, ये भी ये भी धमकी दे रहे हमें हैं।
जान की धमकी भी दी। अच्छा ग्लोबल हॉस्पिटल। अच्छा आपको बता दें।
और हमारे यहाँ मतलब जब हम हिसाब के लिए गए थे तो हमारे गाँव में जो प्रधान जहीरुद्दीन है, इस समय उनके बड़े भैया साथ में गए थे, उनके सामने कहा था कि मतलब पैसे हम थोड़े थोड़े करके दे देंगे। और अब गए तो कहता है कि वो कोर्ट कचहरी जो करना वो करो जा करके पैसे नहीं देंगे।
अच्छा आपको बता दें ग्लोबल हॉस्पिटल जो है, जो ये इनका कहना है कि इनके पास बहुत कुछ डॉक्यूमेंट है। तो मैं सीमो से कहता हूँ कि एक बार ग्लोबल हॉस्पिटल को चेक किया ये हॉस्पिटल बनाया है इन्होंने, लेकिन ये इनका जो है अनलीगल से काम चल रहा है। वहाँ पर अवैध रूप से ऑपरेशन करना, बच्चा की जांच होना, ये सब चीज़ें हमें सुनने में मिल ऐसा कुछ होता है वहाँ?
होता तो है सर ये सब होता है।
सब होता है ना? और अपने तुम बहुत बड़े देवता समझते हो, कहते हो कि गरीब का पैसा मान लो। आज मैं आपको बता दूँ, एक कंपाउंडर और लड़का है, उसको तो नहीं बुलाना। उसने मुझे एक कहानी बताई थी कि एक डॉक्टर साहब के यहाँ मरीज एक आया और उसने कहा कि मेरे खून की समस्या थी तो उसका खून चढ़वाया था डॉक्टर साहब ने। तो उसके पेशेंट को बंदी बना लिया था कि जब तक आप पैसा नहीं देंगे तब तक आप जाएंगे नहीं। और मात्र पंद्रह सौ था जो रवि गौतम ने एक व्यक्ति को बंदी बना लिया कि जब तक आप पैसा नहीं देंगे तो वहाँ पर ये बेचारा करण है जो वहाँ पर काम करता है, जो काम करता है वहाँ पे इसने कहा कि उसका दुख नहीं देखा, तो इसने बेचारे ने अपने पर्स से उसको पैसा दिया पेशेंट को कि भैया आप दे दीजिए डॉक्टर, डॉक्टर पैसे के बहुत। क्या हुआ था उस दिन ऐसा?
वो ऐसा था कि उसकी बाइक नहीं दे रहे थे तो बोले थे कि जब पूरा पैसा हाँ जब कह रहे थे पूरा पैसा जमा करोगे तब छुट्टी देंगे।
हाँ, उसको बंदी बना लिया था जो पेशेंट था।
हाँ तो
हाँ
वो बेचारा बहुत रो रहा
मैंने बोला कि ऐसा है तो पंद्रह सौ रुपये आप मेरे सैलरी में से काट लेना और उसको छुट्टी दे दीजिए।
देखिए,
अब वो कह रहा था कि मैंने अपनी पड़िया बेची है अपना घर का सामान बेचा है तो मैं पैसे लेके आया हूँ।
आप देख सकते हैं कि ये पैसे में इतने चोर हैं कि कोई बेचारा दुख दर्द परेशानी दुख को नहीं, एक गरीब इंसान जो बेचारा तुम्हारे ही काम कर रहा है वो अपनी सैलरी से पंद्रह सौ रुपये देता है कि भैया इनको बंदी मत बना, उनको छोड़, खाली खून खून का चढ़वाया था।
जी हाँ।
देखिए ये जो जैकरा बानो हैं इनकी समस्या है पैसे की, और मैं आप सबके यही निवेदन कहता हूँ कि ये बेचारी विकलांग है, इनका कोई सहारा नहीं। अभी कोई जवान लड़की भी है आपकी?
था। शादी करने को लड़की थी।
अब इनकी लड़की की शादी होनी है, सात लोग का परिवार है, तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जैकरा बानो का साथ दें कि ये बेचारी बहुत दौड़ा भागी करती हैं। आप देखते कैसे चलती हैं, आप बताइए तो नहीं, ये बेचारी ढबक ढबक के चलती हैं और इनका कोई नहीं सहारा है, बस सहारा है जनता, और जनता इस चीज़ को आवाज़ उठाए क्या इनको पेमेंट ग्लोबल हॉस्पिटल जिस हिसाब से धांधलियों से पैसा पैदा किया जा रहा है डिलीवरियों के नाम पर, और इनसे दौरान से पैसा पैदा जाए, ये बेचारे पेशेंट ला ला के देती हैं, उसका भी इन्होंने कमीशन नहीं दिया है। आप देती थी, इनका कमीशन होता होगा कुछ आपका?
हाँ कमीशन मतलब बताते थे कि डिलीवरी विलेवरी लाओगे तो हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार दे दिया करेंगे।
वो भी पैसा नहीं।
और वो भी नहीं दिया जब तीन चार डिलीवरी हम पहुँचाए अपने परिवार से तो हमने कहा सर आप कह रहे थे तो कहें ये सिस्टर कैसे हो पाएगा? आप यहाँ ड्यूटी करती हैं और फिर मतलब कहती हैं तो हम कि आप ही सर कह रहे थे कि मतलब लाओगे तो उस पर हम दे दिया करेंगे आपको। और अब कहते हो कि ये कैसे बन पाएगी?
आप सारे लोग एक व्यक्ति के परिवार में इतनी आफत आई है जैकरा बानो को, हम चाहते हैं कि सारे लोग इस पर आवाज़ उठा के इस का पैसा दिलाने के बेचारी ये दौड़ नहीं पाती, आपको बता दी ये एसपी के पास भी इन्होंने हाजिरी लगाई है। इन्होंने अधिकारी के बाद और लेबर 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 इंस्पेक्टर के पास भी गए।
लेबर इंस्पेक्टर के पास भी गए थे। वहाँ हाँ वहाँ भी एप्लीकेशन दिया था।
इन पर सारे कागज़ हैं, काफ़ी कार्रवाई इन्होंने चालू की है। अगर ये नहीं होता तो अब इस मामले को हम ले जाएँगे कोर्ट, डॉक्टर साहब। आप देखते हैं सारे इसके बाद डॉक्टर कौन है। मैं नरेंद्र कौर कैमरामैन श्रोम मिश्रा के साथ, जय हिंद। तो एक चीज़ रह गई थी, जायकरा बानो जो ग्लोबल हॉस्पिटल की जो समस्या को देख के वहाँ से जो इन्होंने अब बगावत की थी, क्योंकि कुछ गंदी चीज़ें वहाँ पे हो रही थी, ग्लोबल हॉस्पिटल की आड़ में कुछ और भी चल रहा था, लोग वहाँ पे लैला मजनू भी बनाए जा रहे थे। कुछ इनसे क्या क्या समस्या थी वहाँ ग्लोबल
समस्या वहाँ पे ये थी कि वहाँ पे एक कंपज कंपज भी कहते हैं उसको और उसको
जो रवि गौतम से जो डॉक्टर एक और है, एक डॉक्टर और है, वो क्या करता था?
हाँ वो एक और है। कंप हाँ पी पी के सर बोलते हैं कंपज भी उसको बोलते हैं और वो उसका खजुहा का रहने वाला है।
पी के सर। जी जी।
तो वो मतलब ये हमसे कहा करता था कि मतलब सब स्टाफ आता है, आप हमारे चेम्बर में क्यों नहीं आती हो, आया करो घंटे दो घंटे बैठा करो।
कौन ये कहता था? रवि?
पी पी के पी के डॉक्टर जो है उसको मतलब वो उसको भी कंपज भी कहते हैं और पी के भी कहते हैं।
पी के कहता अच्छा अच्छा। हाँ।
तो हमने कहा, सर, हम जब कुछ पढ़े लिखे नहीं हैं तो आपके पास बैठ करके क्या करेंगे? जो पढ़ा लिखा है तो वो कुछ दवाइयाँ आपसे जानकारी लेगी, कुछ काम के बारे में जानकारी लेगी।
हम्म।
और जब हमारी कुछ पढ़ाई नहीं तो हम आपसे क्या जानकारी लें? तो कहने लगा कि आप नहीं बैठती आ कर के हो। उसके बाद में बैठ करके मतलब यही मतलब बात है और क्या करें, वहाँ पे क्या बताना चाहिए बता तो वहाँ पे एक लड़की है, उसको वो अपने बड़े ये रवि गौतम नहीं होते थे तो वो पूरा दिन अपने चैम्बर में बैठा ले रखता था।
बैठ के क्या करना होता है उनसे पूछ। क्या होता था वो? पी के सर क्या करते थे वहाँ? अच्छा।
ये सब हमें कहानी एक दूसरी लड़की थी, वो बताया करती थी कि ये मतलब ऐसा है नज़र का, गंदा है तो हम नहीं जाते थे।
हम्म जी।
तो एक दिन ये कहने लगा, ये रवि गौतम आए तो इनसे मतलब बात ये थी कि उसके रवि गौतम जो है अपनी सास को ले जा कर के लखनऊ में भर्ती करवाया था।
हम्म हम्म।
उस दिन ये पूरा दिन अपने चैम्बर में बैठा ले रखा उस लड़की को।
अच्छा
और खाना लाता था, वो भी एक ही साथ में खाते थे, दोनों चैम्बर बंद कर पी के सर, चैम्बर बंद कर लेते थे।
जी पी के सर है? अच्छा। जी।
पूरा दिन मतलब बैठा ले रखते थे, चैम्बर बंद रखते थे। तो ये हमसे उस दिन ये बात ये थी कि एक पेशेंट आया तो वो गेट खोल दिया।
हम्म।
उसके बाद में वो गेट खोला, देख करके निकल आया। हम बाहर काउंटर पे बैठे थे वहीं पे सामने।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में एक मनीष हैं, वो भी घुस गए चैम्बर खोल करके, फिर वो भी मतलब दवा ववा के बारे में पूछे, आ गए।
हम्म।
तो अब ये नहीं पता अंदर में क्या था, किस लिए वो पेशेंट घूम गया बाहर।
जी।
उसके बाद में ये दूसरे दिन बात रखी कि चैम्बर में जो आएगा तो वो आवाज़ दे के आएगा।
अच्छा।
तो हमसे कोई मतलब नहीं था, हम कुछ नहीं कहते थे।
रवि गौतम के केबिन में बैठे थे कि
नहीं, ये ये अपने केबिल में बैठते हैं, रवि गौतम दूसरी केबिल में बैठते हैं।
हाँ।
तो कहने लगा कि ऐसा है, शाम को बात रखी गई, रवि गौतम भी बैठे थे, ये भी पीके भी बैठे थे, इन्होंने हमें बुलाया।
तो कहा कि ऐसा है, अगर ड्यूटी करोगे तो जो हम कहेंगे वो आपको करना पड़ेगा, हमसे कहा।
आपसे कहा, आप पर दबाव डाला गया।
हाँ हमसे कहा ये पीके ने।
जो रासलीला होगी जो आप कुछ ना बोलेंगे, आप बगावत नहीं करेंगे।
हाँ नहीं करेंगे।
आप सुनिए।
तो हमने कहा कि सर आप जो कहोगे वो हम कभी नहीं कर पाएँगे। तो एक बार नहीं, हमने तीन बार इस बात का जवाब दिया, तीन बार उसने कहा कि जो हम कहेंगे वो आपको करना पड़ेगा। तो उस बात पे रवि गौतम ने कोई जवाब नहीं दिया कि ऐसी कौन सी बात है जो ये कहेंगे आप कर नहीं पाओगे। तो ये भी उसी बात पे बोले कि ऐसा है तो फिर ड्यूटी नहीं करोगे। तो हम कहे अच्छा ठीक है सर, हम ड्यूटी नहीं करेंगे, मगर जो ये कहते हैं वो हम कभी कर नहीं पाएँगे।
देखिए, जाकरा बानो का जाने का संबंध ये था, वहाँ पे कुछ अलीगल काम तो हो रहा है, डिलीवरी तो जिस हिसाब से आप लोग सब जानते हैं कि अलीगल के हिसाब से करेगा, लेकिन जाकरा ने एक और खुलासा किया है न्यूज़ के माध्यम से, क्योंकि वहाँ पर जो इनके जो सर हैं रवि गौतम के डॉक्टर दूसरे, क्या नाम इनका,
रब उनको कंपज भी कहते हैं, पीके भी कहते हैं और खजुआ का
पीके डॉक्टर, पीके डॉक्टर के द्वारा वहाँ पर कंपाउंडर जो महिलाएं लड़कियाँ होती हैं उनको एक हिसाब से लैला मजनू का काम भी चल रहा था केबिन के अंदर, और वहाँ पर रोमांटिक कपल भी बन रहे थे डॉक्टर। उसी का इन्होंने बगावत किया। जब इनको पूरी सच्चाई पता चल गई उस ग्लोबल हॉस्पिटल के लिए, तो इन्होंने थोड़ा बहस की, तो उसके द्वारा इनको कहा कि तुम काम ही नहीं कर पाओगे। लेकिन काम ना कर पाना वो बड़ी बात है, लेकिन आप ना करें, लेकिन इसका पैसा दीजिए,
उसके।
बस इतना ही।